दोस्तों, आप सभी bihar daroga नई भर्ती की बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। चलिए दरोगा भर्ती से संबंधित ऑफिशियल नोटिस देखिए, कैसे सिलेक्शन की प्रक्रिया होगा, सभी चीज़ों के बारे में आप लोगों को बताने वाले हैं। इस फॉर्म को कौन-कौन फिलअप कर पाएंगे, नए छात्रों को किस-किस को मौका मिलेगा, सभी चीज़ों को लेकर आपको क्लियर करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले तो आप दरोगा भर्ती से संबंधित ऑफिशियल नोटिस देखिए। ये रहा दोस्तों आपके सामने ऑफिशियल नोटिस। यहाँ पर आप देख सकते हैं बिहार सरकार गृह विभाग, पुलिस जो है गृह विभाग के अंतर्गत है, इसलिए यहाँ पर गृह विभाग की ओर से आरक्षी शाखा से संबंधित यहाँ पर नोटिस जारी किया गया है। तो सभी चीज़ों को लेकर आपको क्लियर करने वाले हैं। और आप में से कौन-कौन दरोगा सब इंस्पेक्टर भर्ती की इंतजार कर रहे हैं, फटाफट कमेंट करके बताइए। किसका किसका ड्रीम जॉब bihar daroga है, देखते हैं आप में से किसका किसका ड्रीम जॉब दरोगा है, फटाफट आप सभी कमेंट करके बताइए। तो चलिए यहाँ से दरोगा भर्ती के बारे में संपूर्ण जानकारी देखिए, कितना क्या सीट है, सभी चीज़ों को लेकर आपको क्लियर करने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देखिएगा, विषय में बिहार पुलिस के सुदृढ़ीकरण हेतु बढ़ती जनसंख्या के अनुपात में आवश्यकता आधारित सीधी नियुक्ति के अड़तालीस हज़ार चार सौ सैंतालीस पद। ये जो दोस्तों अड़तालीस हज़ार चार सौ सैंतालीस जो पद है, ये जो है सीधी नियुक्ति, यानी इसके लिए भर्ती निकाला जाएगा bpssc आयोग के माध्यम से दरोगा की भर्ती, सीएसबीसी केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती के माध्यम से कांस्टेबल की भर्ती के लिए फॉर्म निकाला जाएगा। फॉर्म आप भरिएगा, फिर एग्जाम होगा और इसके बाद आपकी सिलेक्शन की प्रक्रिया होगी, यानी आपका जॉब इसमें मिलने वाला है। तो ये जो पोस्ट है दोस्तों अड़तालीस हज़ार चार सौ सैंतालीस और इस पर सारा कुछ यहाँ पर अब ऑर्डर आ गया है। इसके बाद देखिएगा ई आर एस एस द्वितीय चरण के उन्नीस हज़ार दो सौ अट्ठासी पद। ये जो पोस्ट है दोस्तों ई आर एस एस से संबंधित है और इसके बारे में आपको प-, एक सप्ताह पहले भी बताए थे कि अठहत्तर सौ आठ यानी प्रथम चरण है ई आर एस एस से संबंधित, डायल एक सौ बारह से संबंधित और द्वितीय चरण है उन्नीस हज़ार दो सौ अट्ठासी। तो सभी चीज़ों को लेकर आपको इसी वीडियो में क्लियर होने वाला है। यहाँ पर देखिएगा पुल, यहाँ पर पुलिसकर्मियों की संख्या तो सड़सठ हज़ार सात सौ पैंतीस है विभिन्न पदों के सृजन की स्वीकृति के संबंध में, और आदेश में यहाँ पर देखिएगा तो स्वीकृत कर लिया गया है। अब अन्य चीज़ों के बारे में देखिए, इसमें दरोगा का कितना पोस्ट है, बिहार पुलिस कांस्टेबल का कितना पोस्ट है, और आप ये भी जानना चाहते हैं कि नोटिफिकेशन bpssc आयोग के माध्यम से कब आएगा, तो सभी चीज़ों को लेकर आपको क्लियर करने वाले हैं। यहाँ पर देखिएगा तो राज्य की कानून व्यवस्था पुलिसकर्मियों की संख्या पर प्रत्यक्ष यानी डायरेक्ट रूप से निर्भर है और पुलिस के मुख्य दायित्वों में आम नागरिकों को यथासंभव अपराध मुक्त समाज उपलब्ध कराने का प्रयास करना प्रमुख है। इसके बाद यहाँ पर देखिएगा तो 1 जनवरी 2021 को यहाँ पर देखिएगा तो BPRD bureau of police research and development के अनुसार प्रति लाख आबादी पर स्वीकृत पुलिस कर्मियों की संख्या राष्ट्रीय औसत जो है एक सौ तिरानवे पॉइंट नाइन फाइव है। तो आप देख सकते हैं कितना अधिक, और बिहार में अभी देखिएगा तो बहुत ख़राब स्थिति है। वर्तमान में बिहार राज्य में पुलिस कर्मियों पदाधिकारियों की संख्या मात्र एक सौ सोलह पॉइंट।
फाइव टू है, इतना कम है। आप देखिएगा राष्ट्रीय औसत कहाँ एक सौ तिरानवे और कहाँ यहाँ पर एक सौ सोलह है। इस कारण से यहाँ पर पुलिस कर्मियों की संख्या में अगले आपको पाँच छः साल तक बहुत अधिक भर्ती देखने को मिलेगा। अगर आपका सपना है दरोगा बनने का, तो दरोगा बनने का दोस्तों आपको एक बार दो बार नहीं, पाँच से छः बार मौका मिलने वाला है। तो इसलिए आप सभी अच्छे से तैयारी कीजिए। इतनी सारी भर्ती आ रही है और ये भर्ती अगले पाँच छः साल तक हर साल आपको देखने को मिलेगा। इतना अधिक पद है और आप तैयारी कीजिएगा तो अगर एक बार में नहीं भी सिलेक्शन होता है तो अगली बार नहीं तो उससे अगली बार आपका आसानी से दरोगा बनने का सपना पूरा होने वाला है। यहाँ पर देखिएगा तो registrar of general of India के अनुसार वर्ष 2026 में बिहार की अनुमानित आबादी तेरह लाख तेरह करोड़ बाईस लाख पैंसठ हज़ार होगी और अभी तो अभी लगभग बारह करोड़ बिहार की जनसंख्या है। तो उस अनुसार यहाँ पर ये जो टारगेट रखा गया 2026 तक का प्लान करके सारा कुछ रखा गया और ये हमेशा ऐसे ही किया जाता है कि भविष्य को देखते हुए सारा कुछ। तो यहाँ पर देखिएगा वर्ष 2026 तक तेरह करोड़ बाईस लाख पैंसठ हज़ार जनसंख्या के अनुसार राष्ट्रीय औसत एक सौ तिरानवे पहुँचाने के लिए पुलिस कर्मियों पदाधिकारियों की जो संख्या होना चाहिए दो लाख छप्पन हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस और लगभग अभी लगभग एक लाख ही है, तो इसको बढ़ाया जाएगा। और इसमें देखिएगा तो यहाँ पर दो लाख छप्पन हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस में से एक लाख बावन हज़ार स्वीकृत है, तो एक लाख चार हज़ार दो सौ चौवन पद नया यहाँ पर क्रिएट करने की ज़रूरत है। तो एक लाख चार हज़ार दो सौ चौवन में से यहाँ पर पचहत्तर हज़ार नया सीट क्रिएट किया गया है। अभी भी लगभग पच्चीस तीस हज़ार देखिएगा तो खाली ही रखा गया है रेशियो के अनुसार। तो ई आर एस एस प्रथम चरण के अठहत्तर सौ आठ पद, द्वितीय चरण के उन्नीस हज़ार दो सौ अट्ठासी पद और सीधी नियुक्ति के अड़तालीस हज़ार चार सौ सैंतालीस पद। ये जो भर्ती है दोस्तों C S B C B P S S C आयोग के माध्यम से आने वाली है। तो देखिएगा कुल यहाँ पर पचहत्तर हज़ार पाँच सौ तैंतालीस पदों का सृजन आवश्यक पाया गया है और यहाँ पर रेशियो सारा कुछ कितना जाएगा, तो ये जो भर्ती हो जाएगी पचहत्तर हज़ार और सभी सीट भरने के बाद एक सौ बहत्तर पर पहुँच जाएगा रेशियो। एक सौ बहत्तर का मतलब ये होता है कि एक लाख जनसंख्या पर एक सौ बहत्तर पुलिसकर्मी होना चाहिए। पुलिसकर्मी में सभी पोस्ट शामिल हो गया, कांस्टेबल, हेड कांस्टेबल, दरोगा, सभी तरह का पोस्ट इसमें शामिल है। तो यहाँ पर देखिएगा ई आर एस एस के प्रथम चरण, द्वितीय चरण सारा कुछ तो उन्नीस नौ नवंबर 2022 को तो ये सब सारा कुछ दिखाए थे कि कैबिनेट से मंजूरी मिला है सारा कुछ, तो उन्नीस हज़ार दो सौ अट्ठासी पद हो गया और अड़तालीस हज़ार यहाँ पर सीधी नियुक्ति का। इस तरह सड़सठ हज़ार और अठहत्तर सौ आठ पद इधर प्रथम चरण ई आर एस एस डायल एक सौ बारह संबंधित है, तो इसके बारे में आपको बताए थे। अब इस पर कितना क्या दरोगा का पोस्ट है तो यहाँ से आपको सारा कुछ क्लियर होने वाला है। यहाँ पर आप देखिएगा तो ई आर एस एस परियोजना में जो यहाँ पर है फील्ड ड्यूटी यानी गाड़ी पर आपको ड्यूटी सारा कुछ होगा, तो ये तीन पालियों में चौबीसों घंटा सातों दिन काम करेगा शिफ्ट वाइज। तो इसमें देखिएगा हर चार पहिए वाहन पर पुलिस अवर निरीक्षक यानी सब इंस्पेक्टर, इसके बाद यहाँ पर एएसआई का पोस्ट है, एक पदाधिकारी, हवलदार, सिपाही, संवर्ग के तीन सशस्त्र बल, एक चालक यहाँ पर दिया जाएगा।
इसी तरह से देखिएगा तो आठ सौ तिरासी चार पहिया वाहनों के लिए तीन हज़ार सैंतालीस पदाधिकारियों की आवश्यकता है। तो सभी चीज़ों को लेकर यहाँ पर क्लियर किया गया है। अब यहाँ पर देखिएगा पुलिस निरीक्षक इंस्पेक्टर का जो पोस्ट यहाँ पर है, सभी चीज़ों में मिलाकर दो सौ उनसठ, ये भर्ती नहीं की जाती है, ये प्रमोशन से भरा जाता है। अगर आप दरोगा सब इंस्पेक्टर बनते हैं, सब इंस्पेक्टर से प्रमोशन होकर आप इंस्पेक्टर बनिएगा। पुलिस अवर निरीक्षक सब इंस्पेक्टर का ये जो पोस्ट है, देखिएगा हर शिफ्ट में 530 की ज़रूरत है। इस तरह से पंद्रह सौ नब्बे, दो सौ उनचालीस यहाँ पर पंद्रह प्रतिशत छुट्टी के लिए रखा गया एक्स्ट्रा पुलिसकर्मी, अगर कोई छुट्टी पे जाएंगे तो उसके जगह पर ये रहेंगे। तो इस तरह से यहाँ पर अट्ठारह सौ उनतीस हो गया। इसके बाद सहायक अवर निरीक्षक, ये भी प्रमोशन से भरा जाता है, बारह सौ अट्ठारह। चालक हवलदार छः सौ चौरानवे। चालक सिपाही का देखिएगा तो चालक हवलदार ये पोस्ट प्रमोशन से भरा जाता है। भर्ती जो होगी चालक सिपाही की तेईस सौ तिरपन सीट है। आप सभी अपना ड्राइविंग लाइसेंस बना लीजिए। ड्राइवर की भी भर्ती आप लोगों को अगले चार पाँच साल तक रेगुलर रूप से देखने को मिलेगा। और ये भर्ती सी एस बी सी के माध्यम से आएगी, बारहवीं पास पर है और ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। तो तैयार कर लीजिए आप सभी। और आप लोगों को इसके बारे में बताए भी थे कैसे क्या सिलेक्शन होता है, तो आप वीडियो देख लीजिएगा। हवलदार हेड कांस्टेबल का देखिएगा दो हज़ार अस्सी ये प्रमोशन से भरा जाता है। सिपाही का जो पोस्ट है, सिपाही वाला पोस्ट ये सात हज़ार उनसठ सीट है, तो ये सी एस बी सी के माध्यम से भर्ती आना है। इसके बाद हवलदार का तो ये प्रमोशन से भरा जाएगा। फिर यहाँ पर सिपाही का पोस्ट है उनतीस सौ तैंतीस। इस तरह से देखिएगा उन्नीस हज़ार दो सौ अट्ठासी, तो इस उन्नीस हज़ार दो सौ अट्ठासी में से भी देखिएगा दोस्तों तीन हज़ार यहाँ सिपाही हो गया, यहाँ सात हज़ार, दस हज़ार यही सिपाही हो गया, और यहाँ पर सब इंस्पेक्टर का अठारह सौ उनतीस, ये तो हो गया उन्नीस हज़ार में से। अब बात करते हैं अड़तालीस हज़ार में से कितना क्या दरोगा का पोस्ट है। तो यहाँ पर आप देखिएगा पुलिस अवर निरीक्षक एवं समकक्ष, तो बीस हज़ार नौ सौ सैंतीस पोस्ट, ये लेवल छः का जॉब है, लेवल सिक्स के अनुसार है। इसमें लगभग आपको साठ हज़ार सैलरी मिलने वाला है जब आप ज्वाइन कीजिएगा तो। इसके बाद हो गया सिपाही समकक्ष का, तो बाईस हज़ार सीट है लेवल तीन का, इसमें लगभग आपको बत्तीस तैंतीस हज़ार सैलरी मिलने वाला है। चालक का देखिएगा तो इसमें भी लेवल तीन का ही कांस्टेबल के बराबर ही सैलरी मिलता है, पचपन सौ पोस्ट यहाँ पर सिपाही चालक का है। तो ये जो दोस्तों अड़तालीस हज़ार चार सौ सैंतालीस वाला जो सीट है ये सीधा भर्ती ही होना है, ये प्रमोशन से कुछ भी चीज़ें यहाँ पर नहीं भरा जाएगा। पुलिस अवर निरीक्षक इसलिए यहाँ पर तीन ही पोस्ट रखा गया है। आप देखिएगा उन्नीस हज़ार वाला जो सीट है उसमें हेड कांस्टेबल, इंस्पेक्टर सभी तरह का पोस्ट है, इसलिए है कि उसमें कुछ प्रमोशन से भी भरा जाएगा, लेकिन ये अड़तालीस हज़ार वाला जो है सीधा भर्ती होना है। इसमें से बीस हज़ार जो भर्ती है B P S S C आयोग के माध्यम से, सिपाही का सी एस बी सी के माध्यम से, और पचपन सौ पोस्ट जो है ये भी सिपाही के माध्यम से यानी सी एस बी सी के माध्यम से होना है। तो ये तो हो गया अड़तालीस हज़ार। अब बीस हज़ार नौ सौ सैंतीस पोस्ट है, तो आप ये सोच रहे होंगे कि क्या इस बार चार पाँच हज़ार पदों पर भर्ती आएगी, तो सभी चीज़ों के बारे में आगे बताया गया है। तो देखिए आप आगे, ये उन्नीस हज़ार दो सौ अट्ठासी का देखिएगा तो इसमें पुलिस अवर निरीक्षक का अठारह सौ उनतीस है, तो ये भी भर्ती होना है। इसके बाद यहाँ पर सिपाही का निन्यानवे सौ बानवे है, तो ये भी भर्ती आपको देखने को मिलेगा निन्यानवे सौ बानवे पदों पर।
इसके बाद देखिएगा यहाँ पर पुलिस अवर निरीक्षक का फिर से यहाँ पर सारा कुछ बताएगा और इसके लेकर कितना खर्च आएगा। तो खर्च के बारे में है चार हज़ार एक सौ बिरासी करोड़ अट्ठासी लाख अट्ठाईस हज़ार दो सौ छियासठ मात्र होगी। तो यानी गवर्नमेंट को इसके लिए जो भी भर्ती यहाँ पर है और ये सभी पदों पर अगर भर्ती किया जाता है तो चार हज़ार करोड़ रुपये का खर्च आएगा। तो आप देख सकते हैं सारा कुछ यहाँ पर और इसी के बारे में यहाँ पर है। अब यहाँ पर सबसे मेन है उपर्युक्त स्वीकृत पदों पर प्रशासी पदवर्ग समिति द्वारा 13 सितंबर 2022 को संपन्न बैठक में सारा कुछ यहाँ पर डिसीजन ले लिया गया है। और यहाँ पर देखिएगा तो भर्ती कब कैसे क्या होगा इसके बारे में यहाँ पर है। यहाँ पर आप देखिए नियुक्ति विभिन्न चरणों में की जाएगी, यानी ये जो भी जो भी सीट है दोस्तों एक साथ भर्ती नहीं आएगी। इसके बारे में आपको कई बार बताया है कि यहाँ पर शिफ्ट वाइज सारा कुछ यानी चरण वाइज यहाँ पर भर्ती की जाएगी। नियुक्ति के विभिन्न चरणों के लिए पदों की संख्या, समय का निर्धारण, संसाधन उपलब्धता को दृष्टि देखते हुए वित्त विभाग की सहमति से किया जाएगा। साथ ही प्रशासनिक विभाग के संकल्प संख्या यहाँ पर सारा कुछ अटैच किया गया है। 6 मार्च 2013 के कंडिका सिक्स के प्रावधान के आलोक में प्रत्येक चरण की नियुक्ति प्रक्रिया प्रारंभ करने के पूर्व माननीय मुख्यमंत्री का निर्णय प्राप्त किया जाएगा। यानी दोस्तों भर्ती पर फाइनल डिसीजन दो जो देना है ये सीएम नीतीश कुमार जी की ओर से ही दिया जाएगा। तो अभी के लिए ये है दोस्तों कि आप देखिएगा पिछले दो साल से भर्ती नहीं आई है। पिछली बार अगस्त 2020 में भर्ती आई थी बाईस सौ तेरह पदों पर, इससे पहले 2019 में चौबीस सौ छियालीस पदों पर भर्ती आई थी। अब यहाँ पर क्या है कि आपको भर्ती में बहुत ज़्यादा इंतजार नहीं करना पड़ेगा। ये जो देखिएगा गृह विभाग के ऑफिशियल साइट पर जारी हो गया नोटिस, साथ ही गजट में सारा कुछ प्रकाशित हो गया है। तो प्रथम चरण का जो भी यहाँ पर सीट है लगभग साढ़े पच्चीस सौ, इस पर भर्ती की प्रक्रिया बहुत जल्द notification B P S S C I के माध्यम से आने वाला है। यहाँ पर और अन्य मेन पॉइंट में देखिएगा तो पाँचवें नंबर का पॉइंट आपके लिए ज़रूरी है। यहाँ पर है इन पदों में ई आर एस एस परियोजना के द्वितीय चरण हेतु उन्नीस हज़ार दो सौ अट्ठासी पदों के सृजन की आवश्यकता इसी वित्तीय वर्ष में है। यहाँ पर देखिएगा इसी वित्तीय वर्ष में है, तो यानी यहाँ पर जो जरूरी सेवा से संबंधित जो भी पोस्ट है अठारह सौ दरोगा का था और अन्य शामिल करके बहुत जल्द भर्ती दी जाएगी। और शेष बढ़ती जनसंख्या के अनुरूप आवश्यकता आधारित सीधी नियुक्ति के अड़तालीस हज़ार चार सौ सैंतालीस पदों के प्रशिक्षण क्षमता, तो ये आप लोगों को कई बार बताएँ कि भर्ती का जो यहाँ पर रिलेशन होता है मेन होता है ट्रेनिंग से। अगर एक ट्रेनिंग कंप्लीट होगा तभी दूसरा भर्ती दिया जाता है। तो ये सब देखिएगा इस नोटिस में भी सारा कुछ लिखा गया है। संसाधन उपलब्धता को दृष्टिपथ देखते हुए पुलिस मुख्यालय से प्राप्त प्रस्ताव के आलोक में नियुक्ति प्रक्रिया प्रारंभ करने से पूर्व वित्त विभाग की सहमति को उपरांत माननीय मुख्यमंत्री का अनुमोदन प्राप्त कर वर्षवार विमुक्त रिलीज करने की स्वीकृति दी जाती है। ये जो भर्ती होगी वर्ष वाइज होगी। तो अब आप लोगों को इस साल तो देखने को मिलेगा, इससे अगले साल, इससे अगले साल लगातार रूप से आपको भर्ती देखने को मिलेगा। और ये टारगेट रखा गया है कि 2026 तक जो पचहत्तर हज़ार सीट है इसको भरा जाए। और आप देखिएगा तो रेशियो जो एक सौ तिरानवे है राष्ट्रीय औसत, उस अनुसार जाने के लिए भी लगभग तीस हज़ार और नया सीट क्रिएट किया जाएगा। तो आपको भविष्य में सात आठ दस साल बाद भी आप लोगों को भर्ती रेगुलर रूप से देखने को मिलेगा। यहाँ से दोस्तों आप लोग आज के रेट का न्यूज़ देख लीजिए, ऑफिशियल नोटिस तो आप देख लीजिए। यहाँ पर आप देखिएगा तो सड़सठ हज़ार नए पदों पर भर्ती जल्द। डिटेल्स न्यूज़ में देखिएगा तो अब आप ये जानना चाह रहे होंगे कि vacancy kab aayegi, तो राज्य सरकार ने पुलिस के रिक्त पदों को भरने की प्रक्रिया तेज कर दी है और गृह विभाग ने बुधवार को पुलिस महकमे में सड़सठ हज़ार नए पदों की सृजन से संबंधित संकल्प जारी कर दिया है। इन पदों को भरने में जो खर्च आएगा इसके बारे में आप लोग ऑफिशियल नोटिस में सारा कुछ देखे हैं और सीटों की संख्या सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पर बताया गया जो आपकी आप अभी ऑफिशियल नोटिस में देखे हैं। अब आप ये जानना चाह रहे होंगे कि भर्ती के लिए कितना इंतजार करना पड़ेगा। दोस्तों देखिएगा सारा कुछ यहाँ पर सिस्टमेटिक तरीके से होता है। पहले यहाँ पर कैबिनेट से स्वीकृति मिला है सीटों को लेकर सारा कुछ कितने पदों पर नया सीट क्रिएट किया गया। इसके बाद वित्त विभाग से, इसके बाद देखिएगा तो गृह विभाग की ओर से भी अब ऑर्डर संकल्प जारी कर दिया गया है। अब आपको ज़्यादा भर्ती के लिए इंतजार नहीं करना पड़ेगा। बिहार पुलिस मुख्यालय की ओर से अधियाचना bpssc आयोग के पास भेजा जाएगा और इसके बाद तुरंत नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। तो ये सब प्रक्रिया होने में मैक्सिमम जो समय लगेगा एक डेढ़ महीने की, तो आप ये उम्मीद रख सकते हैं कि बहुत जल्द अब भर्ती आ जाएगी, एक महीने में भर्ती आ जाएगी, ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। बस आप लोग अच्छे तरीके से तैयारी कीजिए। और यहाँ पर आपका ये भी डाउट होगा कि इस बार को फॉर्म भरने में क्या कुछ बदलाव होगा। तो अगर आप दोस्तों ग्रेजुएट है किसी भी विषय से तो इस फॉर्म को भर पाइएगा। परसेंटेज मार्क्स का कोई कंडीशन नहीं है, बस ग्रेजुएशन यानी B A, B S C, B com, B tech level की डिग्री होना चाहिए, आपका रिजल्ट आ जाना चाहिए। उस समय मांगा जाता है मार्क्स सारा कुछ मांगा जाएगा, सर्टिफिकेट नंबर, मार्कशीट का सीरियल नंबर फॉर्म भरते समय मांगा जाता है। दूसरा हाइट में देखिएगा तो अगर आप पुरुष अभ्यर्थी है general, E W S, B C category से है तो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, अगर आप बी सी, अगर आप ई बी सी यानी अत्यंत पिछड़ा वर्ग एस सी एस टी से है तो 160 सेंटीमीटर, बी सी वालों के लिए पिछड़ा वर्ग के लिए 165 का हाइट का कंडीशन है और सभी कैटेगरी में महिलाओं के लिए जो हाइट का कंडीशन है 155 सेंटीमीटर। दो चीज़ होना चाहिए, पहला ग्रेजुएशन, तीसरा यहाँ पर आपका हाइट हो गया और दूसरा यहाँ पर ये भी है कि आपका मिनिमम एज जो होना चाहिए दरोगा बनने के लिए 20 साल। अगर 20 साल कंप्लीट हो गया, ग्रेजुएशन का रिजल्ट आ गया है तो आप इस फॉर्म को भर पाइएगा। अधिकतम उम्र का कंडीशन जनरल कैटेगरी में 37 साल है, बी सी बी सी में 40 साल है, एस सी एस टी में 42 साल है। ये तो हो गया उम्र का कंडीशन। और इसमें आपको सिलेक्शन की प्रक्रिया तीन चरणों में, पहला पीटी एग्जाम होगा, पीटी एग्जाम पास कीजिएगा, इसके बाद मेंस एग्जाम लिया जाएगा, मेंस एग्जाम के बाद फिजिकल होता है और फाइनल मेरिट मेंस एग्जाम में मार्क्स के आधार पर बनता है। तो सभी चीज़ों के बारे में आप लोगों को एक एक करके बताएंगे, पिछले साल का कटअप कैसे क्या तैयारी करना है, सभी चीज़ों को लेकर आपको क्लियर करेंगे। तो अगर आप सभी चैनल पर नए हैं फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जुड़ जाइए। हम आप लोगों को bihar daroga की पूरी तैयारी भी करवाते हैं और हर एक अपडेट भी आप लोगों को देते हैं। और आप ये कमेंट करके बताइए आप में से कौन-कौन दरोगा बनना चाहते हैं, किसका किसका ड्रीम जॉब bihar daroga है, कौन-कौन भर्ती की बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, फटाफट कमेंट करके ज़रूर बताइए।